StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
क्या है balochistan इशू, क्या हो रहा है पाकिस्तान में? दोस्तों, जैसा कि आपने न्यूज़ में हर जगह सुना होगा कि पाकिस्तान में हर दिन रोज आजकल आप देखेंगे आतंकवादी हमले हो रहे हैं और जिसमें आप देखेंगे दो खासकर एंटिटीज का सबसे ज़्यादा नाम आ रहा है, एक है तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान और दूसरी है Balochistan लिबरेशन आर्मी। तो क्या है Balochistan का पूरा मुद्दा, उसको आज हम लोग दोस्तों समझने की कोशिश करेंगे इस शॉर्ट वीडियो में। पूरी History समझेंगे कि क्यों Balochistan में ये बार बार हमले होते रहते हैं और क्या कहानी है Balochistan की कि इसको कश्मीर से भी कंपेयर किया जाता है। दोस्तों, मैं हूं आपका एजुकेटर दोस्त दीपांशु सिंह और आज के इस वीडियो में हम लोग इस चीज़ पे चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा होगा न्यूज़ में आया है कि Balochistan के जो रेबल ग्रुप्स हैं, जो Balochistan लिबरेशन आर्मी है, वहां पे उन्होंने वीडियो रिलीज किया है एक अटैक का, जहां पे उन्होंने पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर हमला किया, जिसमें काफी सारे जो पाकिस्तानी मिलिट्री के पर्सनल थे वो शहीद हो गए। और साथ-साथ ये जो अटैक्स हैं ये Balochistan प्रोविंस और खैबर पख्तूनख्वा, दो सबसे बड़े प्रोविंसेस हैं जो पाकिस्तान के, वहां पे बढ़ते चले जा रहे हैं। और इसमें दो एंटिटी, जैसा मैंने आपको बताया, तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान जो कि एक तालिबान का ही ऑफशूट ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन ये तालिबान पाकिस्तान के खिलाफ है। जनरली हम जानते हैं कि जो तालिबान ग्रुप है वो पाकिस्तान का और अमेरिका का द्वारा बनाया गया है अगेंस्ट यूएसएसआर, लेकिन ये जो तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान है ये बिल्कुल एंटी पाकिस्तान है और पाकिस्तान मिलिट्री और पाकिस्तान गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के खिलाफ जाना जाता है अटैक कराने के लिए। तो उन्होंने हाथ मिला लिया है Balochistan लिबरेशन आर्मी और Balochistan प्रोविंस में जो रेबल ग्रुप्स हैं उनके साथ, जिसकी वजह से ऑफ लास्ट टू थ्री मंथ्स आप देखेंगे हर दिन ये न्यूज़ निकल के आ रही है कि यहाँ पे बड़े ज़बरदस्त हमले किए जा रहे हैं by the BLA and TTP against the Pakistani establishment. तो रिसेंटली इन्होंने कुछ जो सोल्जर्स हैं उनको बंदी भी बना लिया था। उसके साथ साथ आप देखेंगे जो जहां पे China Pakistan economic corridor and करता है ग्वादर, वो जगह इतनी स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है और वो Balochistan के प्रोविंस में आती है। इस वजह से पाकिस्तान के लिए सर का दर्द और गले की हड्डी बना हुआ है ये सारा जो प्रोटेस्ट मूवमेंट और अटैक कैरी आउट किया जा रहा है। तो इसके बारे में आज हम लोग डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। और इसके चलते आप देखेंगे जो पाकिस्तान का पूरा महकमा है, पूरा सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट हिला हुआ है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, इनको एक इमरजेंसी मीटिंग बुलानी पड़ी। साथ साथ आप देखेंगे बाकी सारे टॉप ऑफिशियल्स भी हैं, पुराने मिलिट्री जनरल्स भी हैं, प्रेजेंट मिलिट्री जनरल्स भी हैं, और वो समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इसको कैसे मुंह तोड़ इसका जवाब दिया जाए, कैसे इस इशू को टैकल किया जाए। तो ये अगर आप देखेंगे कहानी है खैबर पख्तूनख्वा, जो ये प्रोविंस है पाकिस्तान को सबसे नीचे आप जब आप जाएंगे जो अफगानिस्तान और ईरान को बॉर्डर करता है वो है आपका Balochistan प्रोविंस। तो क्या है बीएलए और क्या है इनका इशू?
तो जो balochistan लिबरेशन आर्मी है वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन मानी जाती है पाकिस्तान द्वारा। इनफैक्ट उन्होंने प्रेशर डाल के अमेरिका और यूके से इसको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का जो है घोषित करवा दिया है। और ये हमेशा जानी जाती है पाकिस्तान में गवर्नमेंट ऑफिशियल्स और सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ अटैक करने के लिए। और जो balochistan नेशनलिस्ट हैं वो ब्लेम करते हैं पाकिस्तान की सरकार को for atrocities inflicted by them. और अगर हम जो रिपोर्ट्स की बात माने और अलग अलग मीडिया हाउसेस की बात माने तो कंट्री की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं they are accused of illegally detaining more than 19,000 men, women and children of the Baloch nationality. Actually जो balochistan के लोग हैं उनकी एथनिसिटी थोड़ी अलग है। आज के इस वीडियो में हम लोग उस बारे में भी बात करेंगे कि कैसे वो लोग अपने आप को ज़्यादा आइडेंटिफाई करते हैं अफगानिस्तान और ईरानियन से rather than being Pakistani. And not just the Pakistani forces, recently ऐसा भी हुआ है कि जो बांग्लादेश, जो आपकी ये balochistan लिबरेशन आर्मी है, ये ना सिर्फ पाकिस्तानियों पे अटैक करती है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट्स पे अटैक कर रही है, बट चाइनीज ऑफिशियल्स पे भी इन्होंने हमला किया है क्योंकि ये लोग नाखुश हैं चाइनीज प्रोजेक्ट से इन दी ग्वादर रीजन और जहां जहां चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में चाइना ने इन्वेस्ट किया हुआ है पाकिस्तान में, तो ये लोग वहां पे भी अगर आप देखेंगे अटैक कैरी आउट कर रहे हैं। जैसे चाइनीज काउंसलेट में 2018 में इन्होंने कैरी आउट किया था अटैक, 2021 में 13 लोगों की जान गई थी इस एक्सप्लोजन में, जहां पे इन्होंने एक हाइड्रो पावर प्लांट के पास जो है बस को टारगेट किया था नॉर्दर्न पाकिस्तान में। सिमिलरली उसमें मैक्सिमम आप जो देखेंगे जो कैजुअलिटी थी वो चाइनीज नेशनल की थी। उसके अलावा पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी इन्होंने एक अटैक किया। आ, उसके अलावा रिटेलिएट करने के लिए टू दी जो एक्सप्लॉइटेटिव पॉलिसीज ऑफ चाइना है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो एंड करता है ग्वादर रीजन में, और ग्वादर पोर्ट जो है वो balochistan प्रोविंस के अंदर आता है। <coughs> तो ये कुछ फोटोग्राफ्स हैं जो balochistan लिबरेशन आर्मी ने खुद रिलीज करी हैं और कुछ जो है उनकी पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट द्वारा रिलीज की गई हैं। और balochistan लिबरेशन आर्मी खुद क्लेम करती है ये सारे अटैक्स जो उन्होंने करवाए हुए हैं balochistan प्रोविंस में against Pakistani officials and Pakistani government officials and military personnels. तो ये आसपास का एरिया है जहां पे ये अगर आप देखेंगे ये ऑफिशियल फ्लैग है balochistan का, और balochistan लिबरेशन आर्मी जो है वो इंडिपेंडेंस सीक कर रही है in this area of Balochistan. तो सवाल ये उठता है कि क्यों balochistan के लोग जो हैं इंडिपेंडेंस की डिमांड कर रहे हैं और क्या यहाँ की history है, इसके बारे में हम लोग अभी बात करेंगे। और जैसा मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिसेंटली उन्होंने हमला किया था, कराची पोर्ट के पास भी हमला किया हुआ है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पे ना सिर्फ मेन बल्कि महिलाएं भी जो है balochistan लिबरेशन आर्मी की पार्ट हैं और वो एक्टिवली कॉन्ट्रीब्यूट करती हैं इन सारे हमलों में against the Pakistan security establishment. तो इसके बारे में बात करेंगे, बट पहले ज़रा लोकेशन देख लेते हैं balochistan की। आप आप में से बहुत सारे लोग जो है वो बड़े क्यूरियस होंगे जानने के लिए। तो balochistan, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया, ये बहुत बड़ा प्रोविंस है, इसमें छोटे छोटे एरियाज हैं अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैप में। और ये वेस्टर्न पोर्शन ऑफ पाकिस्तान है जो बॉर्डर करता है अफगानिस्तान और ईरान को। ये है ग्वादर पोर्ट जो अरेबियन सी में है, जहाँ पे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर आके एंड करता है। और यहाँ से आप देखेंगे सारा जो प्रेशर है सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट का, वो इसलिए यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा रहता है क्योंकि एक तो balochistan लिबरेशन आर्मी भी है यहाँ पे जो अटैक करती रहती है, और दूसरा वेस्टर्न साइड से आप देखेंगे जो आपके तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान है टीटीपी, वो भी यहाँ पे कंटिन्यूसली अटैक करते रहते हैं, जिससे पाकिस्तान की जो आर्मी है वो कंटिन्यूस प्रेशर फेस करती है on the western side of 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 their borders. तो बड़ी फेमस एक वहां पे अगर आप देखेंगे कोट है regarding the people of Balochistan की, वो कैसे अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं more towards Afghanistan and Iran, कि we have a very distinct culture like Afghanistan and Iran, and if their mere fact that we are Muslims required us to amalgamate with Pakistan, then Afghanistan and Iran should also be amalgamated with Pakistan. तो यहाँ के लोगों का कहना है कि जस्ट because हम लोग मुस्लिम्स हैं, हम इस्लाम को फॉलो करते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग पाकिस्तानी हैं। तो ये बहुत क्लियर इंडिकेशन देता है कि यहाँ के लोग अपने आप को पाकिस्तान का पार्ट नहीं मानते हैं। And granted that we have no money, but we have abundant mineral resources, we have vibrant seaports, we have unlimited sources of income. Don't try to force us into slavery in the name of economic compulsions. तो इससे आपको थोड़ा बहुत हिंट लग सकता है कि यहाँ के लोगों की प्रॉब्लम क्या है, शिकायत क्या है। यहाँ के लोग ये नहीं कि जानबूझ के हमला कर रहे हैं, यहाँ के लोग तंग आ चुके हैं, परेशान हो हो चुके हैं एट्रोसिटीज जो इनके खिलाफ जो ज़बरदस्ती पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान की जो सरकारें हैं वो करती रहती हैं और इन पे फोकस नहीं करती, ना ही इनके एजुकेशन और ना ही डेवलपमेंट पे। बट इसकी जड़ें जो हैं वो काफ़ी डीपली रूटेड हैं in the British policy, and इसमें मोहम्मद अली जिन्ना जिन्ना जी का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। बट उसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो हमारा पहला बैच है Foundation बैच 2024 का, वो लॉन्च हो चुका है। अगर आप UPSC preparation की तैयारी करने के बारे में सोच रहे हैं या मन बना रहे हैं तो बिल्कुल सही समय है इस समय एनरोल करने के लिए, क्योंकि आज लास्ट डे है ऑफर का और आप कोड यूज़ कर सकते हैं डीप लाइफ, जिसकी वजह से आपको ये जो पूरा का पूरा जो Foundation कोर्स है दो साल का with live lectures, notes, mentorship, test series, सब का सब मिल जाएगा आपको मात्र सत्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। और साथ ही साथ आप चाहें तो ईएमआई ऑप्शन में भी ले सकते हैं, अलग अलग बैंक्स में ईएमआई ऑप्शंस अवेलेबल है। आप जैसे ही डीप लाइव कोड यूज़ करेंगे आपको सात हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप इस साल के प्रीलिम्स के लिए अपीयर कर रहे हैं और आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि आपको कहाँ से रिवाइज करना है, कैसे रिवाइज करना है, किन एरियाज पे फोकस करना है, किन पे नहीं करना है, कितने टेस्ट लगाने हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली सबसे सब लोगों की मोस्टली गले की हड्डी सी सैट, अगर आपको सी सैट से डर लगता है तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ फाइव थाउजेंड फोर ट्रिपल नाइन में, डबल नाइन में जब आप कोड अप्लाई करेंगे डीप लाइव तो you will get the access of this also, जिसमें लाइव क्लासेस होंगी। जनरली ऐसा होता है कि प्रीलिम्स के लिए लोग बुकलेट दे देते हैं, मटीरियल दे देते हैं, यहाँ पे प्रिंटेड मटीरियल के साथ साथ आपको लाइव क्लासेस में पढ़ाया जाएगा, आपको सी सैट के लाइव लेक्चर्स कराए जाएंगे ताकि आपको पता चले कि कौन से एरियाज में सी सैट में हमें फोकस करके वो क्वालिफाइंग नंबर लेके आने हैं। तो सी सैट में अगर आपको डर लगता है तो इसको भी आप इनरोल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे अलग अलग सोशल मीडिया हैंडल्स पे। आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे आपको डायरेक्टली मेरा टेलीग्राम चैनल भी मिल जाएगा। तो बात करते हैं मॉडर्न डे balochistan की। मॉडर्न डे balochistan की स्थापना कैसे हुई, कलात साहब जो वहाँ के रूलर थे जो हैं उनकी पूरी फैमिली की history के बारे में कि कैसे balochistan का इशू यहाँ पे आज उठ के आया है। तो मॉडर्न डे balochistan जो है ये अमंग दी लार्जेस्ट फोर प्रोविंसेस है पाकिस्तान का। स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है, जैसा मैंने आपको दिखाया साउथ वेस्टर्न पार्ट में जहाँ पे ग्वादर पोर्ट है और बड़ा ही अबंडेंट है। बहुत सारे यहाँ पे आप देखेंगे gold, mineral, oil, copper resources मिलते हैं। और इंडिपेंडेंस के अगर आप पहले की बात करेंगे तो प्रोविंस ऑफ balochistan जो था इसमें मल्टीपल ट्राइब्स रहती थी। तो जैसा आप जानते हैं यहाँ पे पश्तून्स हैं, बहुत सारे ट्राइबल एरियाज हैं। वैसे ही पाकिस्तान में भी आप देखेंगे जैसे उधर पठान हैं, उधर की तरफ नॉर्दर्न साइड में, इधर अफगानिस्तान की तरफ पश्तून्स हैं। तो यहाँ पे भी अलग अलग टाइप के ट्राइब्स थे और इनके जो चीफ थे वो ट्रीटी और रिलेशनशिप में थे विद दी ब्रिटिशर्स। तो जो खान ऑफ कलात हैं, जो खलात कलात प्रोविंस है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीफ थे इस एरिया के। एंड इनकी जो टेरिटरी थी वो मल्टीपल पोर्शंस में डिवाइडेड थी, जिसमें से अगर आप देखेंगे जो सबसे तीन इंपॉर्टेंट है वो है माकरन, लसबेला और खरन। और ये अपने आप में एक सेपरेट पॉलिटिकल एंटिटी की तरह इमर्ज होके आई। और अलॉन्ग विद कलात ये चार provinces form the Balochistan states union. तो balochistan एक्चुअली में अगर आप देखेंगे चार एंटिटीज से बना हुआ है। कलात सबसे इंपॉर्टेंट है, माकरन, लसबेला और खारन। और इसमें जो ये जो जो कलात के प्रोविंस के रूलर हैं खान ऑफ कलात, ये मेन लीडर माने जाते हैं वहां के सारे ट्राइब्स के। तो अब क्या हुआ कि यहाँ पे जो खान ऑफ कलात है <clears throat> या खानेत ऑफ कलात जो बोला जाता है, ब्रिटिश इनके साथ अग्रीमेंट में आ गए। ठीक है, British got into an agreement with the Khan of Kalat in 1876 और इन्होंने एस्टैब्लिश किया डायरेक्ट रूल ओवर इट और ट्रीटी ऑफ कलात जो इन्होंने साइन करी। और ये जो थी बेसिस थी of the last Khan of Kalat Ahmad Yar Khan claiming independence for the territory. अब क्या हुआ, जैसे कि आपको पता है कि भाई ब्रिटिश विड्रॉल होने लगा, इंडिपेंडेंस जब हुआ इंडिया और इंडिया पाकिस्तान का जब पार्टीशन हुआ तो ब्रिटिश विड्रॉल जो है इंडिया से काफ़ी एमिनेंट हो गया आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर। तो जो खान ऑफ कलात हैं उन्होंने बोला कि हमें किसी का पार्ट नहीं बनना है, ना हमें पाकिस्तान का पार्ट बनना है, ना हमें इंडिया का पार्ट बनना है, हमें चाहिए इंडिपेंडेंस। तो ही demanded that the Kalat जो है वो आपका एक इंडिपेंडेंट सॉवरेन एंटिटी बन के रहे। वो चाहते थे कि वो जो चार प्रोविंसेस है वहां पे इनका दबदबा बना रहे और वो इंडिपेंडेंट स्टेट बन के रह जाए। तो दिसंबर 1946 में क्या हुआ, जो प्राइम मिनिस्टर हैं कलात के मोहम्मद असलम, उन्होंने लेटर लिखा लांसलेट ग्रिफिन को और उसमें assistant to the crown representative थे उस समय वो, recounting all the treaties concluded between the British government in India and the Kalat, it quoted Article 3 of the Treaty of 1876 कि जो इनकी इंडिपेंडेंस है कलात की उसको रिस्पेक्ट किया जाए। तो इन्होंने बोला कि इन्हें जो है अलग नहीं, इन्हें जो है अलग रहना है, इन्हें साथ में नहीं जाना पाकिस्तान के और ना ही साथ में जाना है इंडिया के, और इनकी जो इंडिपेंडेंस है उसको रिस्पेक्ट करते हुए आर्टिकल 3 को उन्होंने कहा कि आप जो है इसको फॉलो करें, ब्रिटिश सरकार से रिक्वेस्ट करा, लेकिन वो जैसा कि आप जानते हैं रिक्वेस्ट को माना नहीं गया। और उसके बाद क्या हुआ, सिचुएशन बड़ी थोड़ी यहाँ पे क्या हुआ, कॉम्प्लिकेटेड हो गई। क्यों? क्योंकि जो बाकी सारे प्रोविंसेस थे इस एरिया के, जैसा कि खारन, लसबेला और माकरन, ये तीनों ने जो है बोला कि हम पाकिस्तान के साथ हो जाएंगे। अब इससे कलात पे प्रेशर आ गया। तो चार एंटिटीज थी, तीन जो है इन्होंने डिसाइड कर लिया कि हम पाकिस्तान के साथ जाएंगे। चौथी जो मेन सबसे बड़ी एंटिटी है कलात, कलात जो है वो जो है उसने अभी तक डिसीजन नहीं लिया था और उस पर प्रेशर बढ़ रहा था क्योंकि बाकी तीनों एंटिटीज ने डिसाइड कर लिया था कि हम पाकिस्तान के साथ जुड़ जाएंगे। तो बाय अक्टूबर 1947 मोहम्मद अली जिन्ना जो है उन्होंने भी अपना माइंड चेंज कर दिया about the independence of Kalat. पहले तो वो थोड़ा बहुत अग्री कर रहे थे, बाद में क्या हुआ कि उन्होंने इस नेगोशिएशन को आगे कंटिन्यू नहीं किया और जब तक जब जो खान ऑफ कलात थे वो अपनी बात पे एडमेंट थे कि मैं balochistan में जो है इसको इंडिपेंडेंट रखूंगा, इसको अलग रखूंगा, कलात रीजन को अलग रखूंगा, मैं नहीं इसको मर्ज नहीं करूंगा पाकिस्तान से। तो जिन्ना ने अपना पर्सनल जो इन्वॉल्वमेंट था इस इशू में वो ख़त्म कर दिया और मैटर जो है इन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स जो है पाकिस्तान की, उसको इन्होंने ये हैंड ओवर कर दिया। अब इसके बाद क्या होता है, अब 1948 मार्च 17 1948 को जो पाकिस्तान सरकार है वो डिसाइड करती है कि वो जो बाकी तीन फ्यूडेटरी स्टेट है, जो ट्राइबल चीफ के स्टेट्स हैं, उनको ये लोग पाकिस्तान का पार्ट बना लेंगे। अब इससे क्या हो गया, जो कलात है वो बेचारा बीच में फंस गया और साथ साथ ऐसी एक अफवाह भी उड़ गई कि शायद कलात ने डिसाइड किया है कि वो इंडिया के साथ मर्ज होने वाला है और इंडिया के साथ वो लोग चाहते हैं कि मर्ज हो जाए। ये ऑल इंडिया रेडियो न्यूज पे एक फॉल्स न्यूज आ गई और इसके बाद क्या हुआ, इससे बहुत ज्यादा प्रेशर आ गया जो कलात के रूलर हैं खान ऑफ कलात, और उनके पास कोई चॉइस नहीं थी। तो 27 मार्च 1948 को उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करके अपने आप को पाकिस्तान का पार्ट बना लिया। But this was basically under pressure. तो यहीं से सारी जड़ निकल के आती है कि balochistan के लोग चाहते नहीं थे, स्पेशली कलात रीजन के, कि वो पाकिस्तान का पार्ट बने। और सून आफ्टर इसके बाद क्या हुआ, जुलाई 1948 में जो ब्रदर ऑफ अहमद यार खान थे, प्रिंस अब्दुल करीम, इन्होंने पहला रेबल किया, पहला जो आप कह सकते हो विद्रोह किया अगेंस्ट दिस एक्सेशन अग्रीमेंट। और ये one of the major insurgencies माना जाता है। Of the five major insurgency जो balochistan में हुई है, ये पहली वाली सबसे सिग्निफिकेंट मानी जाती है। बट इस रिवोल्ट को बड़े ब्रूटली तरीके से सप्रेस कर दिया पाकिस्तान की फोर्सेस ने और सारे लीडर्स को या तो असैसिनेट मरवा दिया गया या उनको बंद कर दिया गया जेल के अंदर। एंड उसके बाद जब ये रिलीज हुए अहमद यार खान। तो इन्होंने फिर balochistan के लोगों के अधिकारों के लिए पूरा ये मूवमेंट चालू किया, जो आज के समय आप कह सकते हो कि इंडिपेंडेंस ऑफ balochistan का मूवमेंट जो है, जो आप देख रहे हैं, जो चल रहा है, वो इसी का ही कह सकते हैं आप स्टार्टिंग पॉइंट है जो यहाँ से शुरू हुआ है। सो कहानी सारी ये कि शुरू से खान ऑफ कलात जो है वो नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान का पार्ट बने, बिकॉज इनका कल्चर और एथनिसिटी में बहुत डिफरेंस है, और साथ साथ सदियों से वहां के लोगों को हमेशा दबाया गया। और जब ये मूवमेंट चालू हुआ इंडिपेंडेंस के बाद से, तब से पाकिस्तानी आर्मी ने सिर्फ और सिर्फ यहाँ के लोगों को दबाया है, मारा है, धमकाया है। और इसमें कहीं ना कहीं आप देखेंगे रोल था ब्रिटिशर्स का, तो सीधा सीधा रोल था ही, और कहीं ना कहीं एक डर था यूएसएस यूएसएसआर के इन्वेजन का। तो इसमें अगर आप history बुक्स देखेंगे, खोलेंगे, तो उसमें लिखा जाएगा, आप देखेंगे पाएंगे कि अब ये जो एरिया था पाकिस्तान के लिए इंपॉर्टेंट तो है, बट इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंडियन सब कॉन्टिनेंट या इंडिया के लिए नहीं था कि जितना इंपॉर्टेंट कश्मीर या हैदराबाद था, because western side of Pakistan में पड़ता था। इसीलिए आप देखेंगे इतना ज़्यादा इसको एम्फेसिस उस समय नहीं दिया गया। और फर्दर जो खान थे उन्हें लगता था कि भाई उनकी बड़ी क्लोज फ्रेंडशिप है मोहम्मद अली जिन्ना जी के साथ, तो ही थॉट कि जिन्ना साहब के साथ जो है उनको कन्विंस कर लेंगे कि पाकिस्तान के साथ एक फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन कर लेते हैं और उन्हें एक्सेशन नहीं करना पड़ेगा। इनिशियली तो उनकी डिमांड एक्सेप्ट हो गई, लेकिन बाद में ब्रिटिशर जो थे वो अग्री नहीं किए इनके इंडिपेंडेंस के लिए, बिकॉज इन्हें लगा कि अगर ये एरिया इंडिपेंडेंट रहेगा तो कहीं ना कहीं हो सकता है सोवियत या रशियन एक्सपेंशनिस्ट जो टेंडेंसी है वो इस एरिया में या तो एक्सपैंड कर सकते हैं और ब्रिटिश इंटरेस्ट के खिलाफ वो काम कर सकते हैं। इस वजह से इन्होंने कलात जो रीजन है उसको इंडिपेंडेंट नहीं रहने दिया। और यही कारण है कि आज के टाइम पे आप कह सकते हैं कि इतने सारे जो इश्यूज हैं वो उठ के आते हैं। तो सवाल ये उठता है कि अभी भी, अब तो चलो इंडिपेंडेंस वाला इशू खत्म हो चुका है और तब से ये मूवमेंट चल रहा है, तो अभी तक इसको लेके क्यों वहां प्रोटेस्ट हो रहा है, क्यों रोज वहां पे आप देखेंगे balochistan लिबरेशन आर्मी अटैक करती है, और क्यों पाकिस्तान आर्मी के लिए गले की हड्डी बना हुआ है बीएलए एंड balochistan का प्रोविंस। उसका कहीं ना कहीं कारण आप देखेंगे जो एट्रोसिटीज है, अनस्टेबल पॉलिसीज ऑफ पाकिस्तान, वहां पे लोगों पे ध्यान नहीं देते, वहां की एथनिसिटी, वहां के लोग जो हैं अपने आप को दूसरे से ज्यादा रिलेट करते हैं as with respect to the larger population of Pakistan. साथ साथ रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंटल इश्यूज की अगर हम बात करें तो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज है। जैसा कि मैंने आपको बताया वहां पे balochistan जो है बड़ा रिच है नेचुरल गैस में, ऑयल में, गोल्ड में, लेकिन वहां की सरकार जो है उनसे वो एक्सट्रैक्ट करके उसका फायदा वहां तक के लोगों पे नहीं पहुंचाती। वहां के लोग अभी भी बड़े गरीब हैं और उनको इसका रिजल्ट नहीं मिलता है, कोई फायदा नहीं मिलता। और इसीलिए आप देखेंगे जो बलूच जो है काफी समय से डिमांड कर रहे हैं और डीम कर रहे हैं that the policies by the Pakistani government including the economic package called as Agaz Huquq Balochistan as being inefficient and having not accrued any benefits to the residents of this province. Similarly, मल्टीपल रिपोर्ट्स हैं Amnesty International, human rights group की, जो ये बताती हैं कि 2003 से 2008 के बीच में 8000 से ज़्यादा जो पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस उन्होंने बलूची लोगों को किडनैप कर रखा है, उनके हाथ पैर तोड़ दिए, मार दिया उनको, उनके नाखून उखाड़ दिए, या फिर उनके खोपड़ी में, सरों में आप कह सकते हैं जो है होल्स तक ड्रिल करते हैं। मतलब बड़ी निर्दयता के साथ वहाँ के लोगों को ये ट्रीट करती है जो पाकिस्तानी फोर्सेस है। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि वहाँ पे काफ़ी सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को पनाह मिल रही है, अलकायदा और बहुत सारे क्वेटा शुरा तालिबान, तहरीक तालिबान, ये भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं, जो वहाँ पे लोगों को रिक्रूट करते रहते हैं और पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ अटैक भी करवाते रहते हैं। और साथ साथ इसमें कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि पाकिस्तान सरकार इसमें क्लेम करती है कि balochistan रीजन जो है इसमें रॉ का हाथ है, आर एंड ए डब्ल्यू जो इंडिया की खुफिया एजेंसी है वो सपोर्ट करती है बलूची नेशनल मूवमेंट को। ईरान और अफगानिस्तान से भी डायरेक्टली सपोर्ट, चाहे वो पैसे के मामले में हो चाहे वेपन्स के मामले में हो, वो balochistan के लोगों को प्रोवाइड किया जाता है। और एक और जो बहुत बड़ा मुद्दा है वो है एजुकेशन को लेके कि जो बलूचिस हैं वो अलेज करते हैं कि उनकी जो राइट टू एजुकेशन उसको नेग्लेक्ट किया जाता है, बच्चों पे उनकी पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया जाता, उन्हें पढ़ने नहीं दिया जाता, उनको डिटेन कर लिया जाता है कैंप्स में। तो बेसिकली ये पूरा एक जो एरिया है इसको पाकिस्तान की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट ने बंद करके रखा हुआ है, अपने साय के अंदर उसको दबा के रखा हुआ है। और ये मेजर कारण है कि अभी तक आप देखेंगे जो balochistan में हुआ Genocide है उसके बारे में कोई बात नहीं करता, कोई इंटरनेशनल लेवल पे इसके बारे में बात नहीं होती है। 1948 से रोज किलिंग हो रही है balochistan में, जो निर्दोष लोग हैं बाई पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस, लेकिन इसके बारे में बात नहीं होती है। लोग बात करते हैं बांग्लादेश Genocide की 1975, 1971 में जो पाकिस्तान की आर्मी ने किया, जिसके बाद बांग्लादेश लिबरेशन वॉर हुआ, उसके बारे में फिर भी थोड़ी बात हो जाती है, लेकिन balochistan के बारे में बात नहीं होती। और इसी वजह से जो तहरीक तालिबान ऑफ पाकिस्तान जो ग्रुप है, इसने balochistan लिबरेशन आर्मी के साथ हाथ मिलाया है इसका बदला लेने के लिए। तो ये था दोस्तों balochistan का पूरा इशू और क्या है balochistan के जो विद्रोह या रेबल का कारण। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और जैसा मैंने बताया कि आप मेरे साथ और बाकी टॉप एजुकेटर्स के साथ जुड़ सकते हैं StudyIQ के इस प्लेटफॉर्म में थ्रू दिस Foundation कोर्स। आप कोड यूज करें डीप लाइव और साथ साथ आप सक्सेस इन prelims प्रोग्राम के लिए भी जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको प्रिंटेड मटेरियल के साथ साथ लाइव क्लासेस मिलेंगी। और साथ ही साथ आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मेरे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया इसको जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों में बाकी लोगों में फैलाएं ताकि लोगों को पता चले कि एक्चुअली में balochistan में क्या चल रहा है। तो मैं मिलूंगा अगले वीडियो में। टिल नेक्स्ट टाइम दोस्तों, thank you so much and जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।